हलो दोस्तों, COC Lovers चैनल पे आपका स्वागत है आज हम लोग देखेंगे एक बोलर एटेक जो वाड हम लोग हार चुके हैं लेकिन जिसे हारे हैं मतलब सेल्यूट है उनको आज हम लोग देखेंगे एक बोलर एटेक तो चलिये हम लोग देख लेते हैं बोलर वीच एटेक पहले बेस को थोड़ा देख लेते हैं यहें एक मैक्स तो नहीं बोलेंगे वाल छोड़के मैक्स है मोटा मोटी मैक्स टाउन हाल टेन बेस इंफर्नो टावर भी फोर ही है थ्री तो है यही है फोर तो हो नहीं सकते इलेवन में फोर होगा चलिए अब देखते हैं अटेक इसको हंड्रेट परसंट कैसे कर दिये हैं वो भी बोलर और वीच से देखते हैं दो मिनिट बीस सेकेंड लगभग लगे हैं इसको हंड्रेट परसंट करने के लिए दोनों साइड से हीलर और वीच और दो बोलर भी छोड़त हैं दोनों को छोड़ दिये हैं बीच में दो स्पेल डाल दिये हैं टाउन हॉल के तरफ जाना चाहते हैं यहाँ पर क्लैन कैसल से जाइंट लेके आ रहे हैं लेकिन जाइंट भी अंदर नहीं गया बोलर भी अंदर नहीं गया सब दोनों साइड से निकल गए दोनों ही लेकिन दोनों साइड से यहाँ पर साइड से सब बिल्डिंग को हुए निकल रहे हैं दोनों साइड से सब बोलर वीच और ग्रैंड वर्डिन का पावर यूज हो रहा है वो लोग आटमेटिक हील हो रहे हैं कि यहां पर हीलर को पकड़े हैं एक लेकिन छोड़ भी दिये हैं रेंज से बाहर चला गया इंफर्णों का और एक इंफर्णों यहां पर सिंगल भी हैं उसका सामने जो अड़ाए वो तो खतम हो जा रहा है एक वीज भी ऐसे गया और यहां पर दोनों साइड से लगभग एक साइड ही बचा है और बीच का टाउन हॉल अब बोलर लोग तो साड़े कुछ तोड़ते हुए जा रहे हैं एक ही बाकी है एक कैनॉन वो तो कुईन को लगभग खतम ही कर दिया है लेकिन इसका अभी तक ह है अभी टाइम भी आ गया हाँ हो गया है कि कुईन का इबलेटी हो गया है और बोलर तो एक कैनॉन को उड़ा भी दिया है अब सब मिलके कि जा रहा है अंदर इसमें दो इंफर्नो टावर है और इसमें से एक सिंगल लेकिन बोलर के सामने तो टिक भी नहीं पाएगा क्वीन ग्रैंड वर्डन एक गया टाउन हॉल भी लगभग खतम उसके साथ इंफर्नो भी खतम अब तो विस हो गया दो हो गया हंड्रेड परसें कंप्लीट वह वह सामा भाई क्या खेले चलिए दोस्तो आज के लिए इतना ही आपको अगर ये वीडियो अच्छे लगे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा मैं ऐसे ही वीडियो अप लोग के लिए लाते रहता हूं जो भी मुझे इंट्र हुआ हुआ है